अभी अभी कांग्रेस नेता राहुल गाँधी ने अमेठी से चुनाव लड़ने का किया ऐलान। जी हां, आपको बताया चले कि आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए कांग्रेस नेता राहुल गाँधी वायनाड से चुनाव तो लड़ रहे हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी सूत्रों के अनुसार राहुल गाँधी अमेठी से पार्टी के प्रत्याशी भी हो सकते हैं। शनिवार को पार्टी की ओर से इस बारे में संकेत दे दिया गया। उसके बाद से भाजपाइयों में भयंकर हड़कंप मचा हुआ है। सूत्रों के अनुसार राहुल गाँधी आगामी 26 अप्रैल के बाद अमेठी सीट से अपना नामांकन भरने वाले। जी आपको बताई चलेगी जब से ये खबर निकलकर सामने आई कि राहुल गाँधी वायनाड के अलावा अमेठी से भी चुनाव लड़ेंगे और स्मृति ईरानी को कड़ी टक्कर देते हुए नजर आएंगे और उम्मीद जताई जा रही कि राहुल गाँधी वायनाड और अमेठी दोनों सीट पर विजय हासिल कर सकते हैं। दरअसल आपको बताया चले कि उत्तर प्रदेश की अमेठी सीट पर आगामी 20 मई को पांचवें चरण में मतदान होना है। आगामी 27 अप्रैल से यहाँ नामांकन की प्रक्रिया शुरू होगी। सूत्रों के अनुसार कांग्रेस वायनाड के मतदाताओं को मतदान से पहले यह संदेश देना चाहती है कि राहुल गाँधी यह सीट छोड़ सकते हैं अथवा वायनाड के विकल्प के रूप में अमेठी सीट भी है। इसलिए अभी तक कांग्रेस ने रणनीति के तहत अमेठी से प्रत्याशी की घोषणा नहीं की है। 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में राहुल गाँधी अमेठी के साथ ही केरल की वायनाड सीट से भी चुनावी मैदान में उतरे थे, लेकिन वह अमेठी से केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी से चुनाव हार गए थे, जिसके बाद उन्होंने वायनाड को अपना लिया था। अब एक बार फिर से खबर निकलकर सामने आई है कि आने वाले समय में कांग्रेस नेता राहुल गाँधी अमेठी से भी चुनाव लड़ सकते हैं। फिलहाल इस खबर को लेकर आप क्या सोचते और समझते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। न्यूज़ डेस्क से हर्षराज की रिपोर्ट।